Paris Olympics 2024 आज भारत के खाते में आ सकते हैं पाँच मेडल। अर्जुन और रमता शूटिंग में इतिहास रचने के करीब। वही जान लेते हैं आज का पूरा शेड्यूल। पेरिस ओलंपिक्स 2024 में भारतीय दल सुपर संडे के लिए तैयार है। पेरिस ओलंपिक में निशानेबाज मनु भाकर ने 10 मीटर एयर पिस्टल फाइनल में कांस्य पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। भाकर टोक्यो खेलों में पिस्टल में खराबी के कारण पदक से चूक गई थी, लेकिन इस बार उन्होंने अपनी गलती सुधारते हुए भारत को पेरिस ओलंपिक में पहला मेडल दिया है। सोमवार को यानी आज भाकर फिर से एक्शन में दिखेंगी और 10 metre air pistol mixed team event में पदक जीतकर अपने देश का नाम रोशन करने की कोशिश करेंगी। निशानेबाज रमता जिंदल और अर्जुन बबीता भी अपने अपने व्यक्तिगत 10 मीटर एयर राइफल फाइनल में अच्छा परफॉर्मेंस करके भारत को मेडल दिलाने की हर संभव कोशिश करने वाली हैं। आज भारत के खाते में आ सकते हैं पाँच मेडल, वो कैसे आई जानते हैं। तो शूटिंग 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम स्पर्धा यानी संभावित दो मेडल दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होगा, जिसमें निशानेबाजों की दो जोड़ियां मनु भाकर, सरबजोत सिंह और रिदम सांगवान, अर्जुन चीमा सिंह 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम क्वालिफिकेशन स्पर्धा में भाग लेंगी। क्वालिफिकेशन चरण से शीर्ष चार टीमें पदक दौर में पहुंचेंगी। शूटिंग में 10 मीटर एयर राइफल महिला फाइनल यानी संभावित एक मेडल दोपहर एक बजे से रमता जिंदल ने 10 मीटर एयर राइफल महिला स्पर्धा में फाइनल में जगह बनाने के लिए बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। वह क्वालिफिकेशन दौर में पाँचवें स्थान पर रही थीं। उनका फाइनल आज दोपहर 11 बजे से शुरू होगा। उम्मीद है कि रमता भारत को एक और मेडल दिलाने में सफल रहेंगी। शूटिंग 10 मीटर एयर राइफल पुरुष फाइनल संभावित एक मेडल दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर शुरू होगा। भारत की अर्जुन बाबूता ने क्वालिफिकेशन राउंड में सातवें स्थान पर रहकर पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल फाइनल में जगह बनाई है। उन्हें फाइनल में शीर्ष तीन में जगह बनाने की उम्मीद होगी। पदक मैच भारतीय समय अनुसार दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर शुरू होगा। तीरंदाजी पुरुष टीम इवेंट संभावित एक मेडल भारतीय समय के अनुसार शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर धीरज बोम्मादेवरा, प्रवीण जाधव और तरुणदीप राय जैसे बेहतरीन तीरंदाजों वाली भारतीय पुरुष टीम आज क्वार्टर फाइनल में कोलंबिया तुर्की से बढ़ेगी। अगर भारत जीतता है तो तीनों पदक दौर में पहुंच जाएंगे। मैच भारतीय समय अनुसार शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर होगा। तो यह है पूरा शेड्यूल। तो आज पाँच मेडल भारत के खाते में आने की पूरी पूरी संभावना है।